nagpur शहर में पिछले तीन दिनों से टीकाकरण ठप पड़ा हुआ है। टीके के अभाव में बुधवार को भी 45 वर्ष से अधिक उम्र के नागरिकों का टीकाकरण नहीं किए जाने की जानकारी मनपा की तरफ से जारी कर दी गई है। हालांकि सूत्रों की माने तो सप्ताह भर टीकाकरण प्रभावित रह सकता है।
मंगलवार शाम तक nagpur मनपा को टीके का स्टॉक उपलब्ध नहीं हो पाया। बुधवार को मनपा के महाल स्थित स्वर्गीय प्रभाकर राव दटके रोग निदान केंद्र को छोड़ बाकी स्थानों पर टीकाकरण नहीं होगा। मनपा के अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी ने बयान जारी कर कहा कि टीके का स्टॉक खत्म हो चुका है, जैसे ही यह उपलब्ध होगा वैसे ही पूरी क्षमता से टीकाकरण शुरू होगा। वर्तमान में दूसरा डोज लगाने वाले टीका लगाने के लिए भटक रहे हैं, पर सरकारी के साथ ही निजी टीकाकरण केंद्र पर वैक्सीन उपलब्ध नहीं होने से उन्हें मायूस लौटना पड़ रहा है। दटके रोग निदान केंद्र में कोवैक्सीन लगाया जा रहा है। मेडिकल कॉलेज में कोवैक्सीन का दूसरा डोज लगाया जा रहा है। मंगलवार को मात्र एक हजार छह सौ सैंतालीस नागरिकों को ही टीका लगा है। इसमें 18 से 44 वर्ष के लाभार्थी और कोवैक्सीन का दूसरा डोज लगवाने वाले अधिकांश है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।